Hello everyone, welcome back to my channel Amie Inspiration. कैसे हैं आप सभी? तो आज का जो टॉपिक मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ ना, वो एएमआई और रेगुलर दोनों के लिए है। और जो टॉपिक है ना, वो एएमआई में बहुत सारे सब्जेक्ट्स में है, जैसे कि कम्युनिकेशन अलग इलेक्ट्रॉनिक्स की ट्रेड में कम्युनिकेशन में है, और इलेक्ट्रिकल की ट्रेड में circuit and field theory में ये वाली Poisson's equation है। तो Poisson's equation आज मैं आपको पूरी derive करके दिखाने वाली हूँ और एक एक स्टेप को समझाने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, और इतनी डिफिकल्ट नहीं है, बहुत ईजी है। Poisson's equation में सबसे पहले हम लोग लेते हैं एक मैक्सवेल की इक्वेशन, ठीक है, जो कि है डेल डॉट डी, ठीक है, ये वाली है एक मैक्सवेल इक्वेशन, इससे हम स्टार्ट करेंगे करना, ठीक है। तो डेल डॉट डी, और ये जो साइन होता है ना, ये होता है सिग्मा, हम इसको सिग्मा बोलते हैं। और लिखने में ये जैसे हम पी लिखते हैं ना, ऐसे जो पी की जो डंडी है ना, वो थोड़ी छोटी डालते हैं, ठीक है। तो ये अ काइंड ऑफ पी बन जाता है, जिसको बोलते हैं हम सिग्मा, ठीक है। बहुत सारी बुक्स में अलग-अलग दे रखा है, किसी में कोई और साइन होता है, बट आप किसी भी साइन से वो कर सकते हैं, ठीक है। अब ये वाली इक्वेशन है ना, इस इक्वेशन को हम नंबर वन पुट करेंगे, और इस इक्वेशन में हमको सबसे पहले क्या करना है, ये वाली इक्वेशन लर्न करनी है, ठीक है। Del dot D is equal to sigma, हमको ये लिख देना है। उसके बाद ना, ये ई नहीं है, ये एक साइन होता है ऐसे करके, ठीक है, ये एक साइन है, ये साइन और E is equal to D. अब जहां जहां भी ऊपर वाली इक्वेशन में डी लिखा हुआ है ना, डेल डॉट डी, डी की जगह पे हम ये, ये वाला साइन और ई पुट कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद हमें क्या करना है, जहां पर भी ई होगा वहां पर हमें माइनस का डेल we put कर देना है, ठीक है। तो जो ये वाली इक्वेशन है ना ऊपर वाली, इस इक्वेशन में हमें नीचे की ये वाली दोनों इक्वेशन पुट कर देनी है। डेल ऐसे का ऐसी, डॉट भी ऐसे का ऐसी। अब ये जो डी है ना, इसकी जगह पे हमने ये वाला साइन और ई पुट कर दिया, ठीक है, इस तरीके से पुट कर दिया। मैं आपको ना अलग से करके बताती हूँ। ये है del dot D is equal to sigma. हमने क्या करना है, ये वाली इक्वेशन में ये और ये पुट करना है, ठीक है। सपोज डी की जगह पे हम पुट कर देंगे, ठीक है। डेल हमने एज it is उतार लिया, डॉट, अब डी की जगह पे मैंने क्या पुट करा, ये वाला साइन और ई, ठीक है, ये हमने पुट कर दिया। अब क्या करना है नेक्स्ट स्टेप में, जहां पर भी ई है ना, ई, ई की जगह पे मैं पुट कर दूंगी माइनस का डेल we. बहुत आसान है, ठीक है, सिर्फ आपको पुट करना है, ठीक है। डेल, यहां से हमने डेल उतारा, डॉट एज it is आएगा, ये वाला साइन भी एज it is आएगा, सिर्फ ई की जगह पे माइनस का डेल we आ जाएगा, ठीक है। तो मैं इसको ब्रैकेट में कर दूंगी, इसको ब्रैकेट में ही लिखते हैं, इस तरीके से। तो ये वाला स्टेप मैंने आपको अलग से इलस्ट्रेट करके बता दिया है, क्योंकि वहाँ पर एक स्टेप मिस था जो कि आप नहीं कर सकते हो और उसी की वजह से एक्सप्लेनेशन में थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है। तो अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, इज इक्वल टू सिग्मा, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में हम ये जो माइनस का साइन है ना, ये रिमूव कर देंगे, ठीक है, और ये जो साइन है ये भी रिमूव कर देंगे, ठीक है। और हमें ऐसा लिखना पड़ेगा, इसका जो मीडियम होता है ना वो होमोजीनियस होता है, इसीलिए ये जो साइन है ना जो ई की तरह दिखता है, इसको हम रिमूव कर देते हैं फ्रॉम द पार्शियल डेरिवेशन, ठीक है, इन डाइवर्जेंस। तो ये देखिए हमने यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर मीडियम जो है वो होमोजीनियस होता है, इस वजह से हम यहाँ से जो ई जैसा साइन दिखता है ना इसको माइनस करके डिवाइड में लिख देते हैं, ठीक है, और जो माइनस का साइन है ये भी हट जाएगा। अब ई की वैल्यू पुट कर देने के बाद यहाँ पर डेल इंटू डेल ये हो जाएगा डेल स्क्वायर और we as it is, ठीक है। तो इक्वेशन बन जाएगी डेल स्क्वायर, डेल का स्क्वायर आ जाएगा, del square is equal to, अब यहाँ पर ना हमने साइन को रिमूव कर दिया है, माइनस के साइन को। साइन को हमको क्यों रिमूव करना है उसका रीजन भी मैं बताती हूँ, क्योंकि जो मीडियम होता है ना वो होमोजेनियस तो होता ही है, ऊपर से चार्ज फ्री होता है, उस पे मीडियम पे कोई भी चार्ज नहीं होता, इस वजह से हम ये जो माइनस का साइन है ना ये रिमूव कर देते हैं, ठीक है। अब डेल डॉट, दो बार डेल था तो हमने डेल स्क्वायर भी लिख दिया, ठीक है। अब ये सिग्मा अपॉन का ये जो साइन है इसको रिमूव करके हम जीरो लिखेंगे। अब देखिए ये वाला क्वेश्चन आया हुआ है आपका फोर मार्क्स में भी आता है, ये आपको सिक्स मार्क्स में भी आ सकता है। तो जो जो मैंने आपको बताया था ना ये वही वही स्टेप है, सिर्फ आपको ये बुकिश लैंग्वेज लिखनी पड़ेगी, ठीक है। If throughout the region of the interest the medium is homogeneous, ठीक है, then this sign may be remove from the partial derivation. इसको रिमूव कर देंगे, ये वाली जो हमारी मिलेगी ना del square V is equal to sigma dot this sign, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं Poisson's equation, और ये चार्ज फ्री होती है, इस पे कोई भी चार्ज नहीं होता। जब हम डेल स्क्वायर वी को जीरो कर देते हैं तो ये हमारी हो जाती है Laplace equation, ठीक है। तो अगर आपको Laplace equation लिखने के लिए आएगी एग्जाम में तो आपको Poisson equation भी डिराइव करके दिखानी पड़ेगी, क्योंकि आप Poisson equation को डिराइव करोगे उसको एक स्टेप बाद ही हम Laplace equation पर आ जाते हैं। तो हमने इसको कहाँ पर छोड़ा था, sign removed because medium is charge free, ठीक है।
ये हो गई हमारी Poisson's equation और ये हो गई हमारी, सॉरी मैंने गलत, गलती से लिख दिया था, इज इक्वल टू ज़ीरो कर देंगे तो ये हो जाएगी हमारी लैपलेस की इक्वेशन। बस और कुछ भी नहीं करना है कि आपकी फोर टू फाइव स्टेप्स में आपकी जो डेरिवेशन है ना ये कंप्लीट हो गई है, ठीक है। बुकिश लैंग्वेज जैसे कि जो इसका नेचर है ये होमोजेनियस होता है, ये चार्ज को रिमूव करना है, मीडियम चार्ज फ्री होता है, ये सब मैंने आपको जो अभी टेन ईयर में से दिखाया था ना, आपको वैसे ही लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो आप मेक श्योर कि आप टेन ईयर में से पढ़ लो या फिर जो मैंने बुकिश लैंग्वेज में अभी दिखाया था उसका स्क्रीनशॉट ले लो, आपको पूरी एक्सप्लेनेशन देनी पड़ेगी, ठीक है। तो होपफुली आपको ये जो चार पांच स्टेप थे ना, एक्चुअली ना बहुत इजी होते हैं बट कोई समझाने के लिए नहीं होता है तो हमें समझ में नहीं आता है कि इसमें किया क्या हुआ है, ठीक है। तो होपफुली वीडियो आपको पसंद आई होगी, पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से टॉपिक के साथ, एक मुश्किल से टॉपिक को आसान बनाने के लिए। और आप लोगों की जो डेट्स है ना ए एम आई स्टूडेंट्स की वो आ चुकी है, तो प्लीज़ कंसंट्रेट कीजिएगा पढ़ाई पर। आपके पास सिर्फ डेढ़ महीना बचा हुआ है पूरी तैयारी करने के लिए, सॉरी अप्रॉक्सीमेटली आपके पास टू मंथ्स हैं, बहुत टाइम मिल गया है, तो प्लीज़ तैयारी करिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, भूलिएगा नहीं। मेरे चैनल में बहुत सारी ऐसी वीडियोस हैं जो मुश्किल मुश्किल डेरिवेशन को आसान बना देती हैं। लैपलेस है, circuit theory है, कंट्रोल सिस्टम, ऐसे मुश्किल सब्जेक्ट्स को मैंने आसान बना करके आपको बताया है। आपको एग्जाम एग्जाम में आप उसको कैसे लिखो, किन बातों का ध्यान रखो, ठीक है, मैंने आपको सारी एक्सप्लेनेशन दी है एग्जाम से रिलेटेड। हर मुश्किल टॉपिक के ऊपर, हर मुश्किल सब्जेक्ट्स के ऊपर मैंने वीडियोस बनाने की कोशिश की है। तो प्लीज़ वीडियो को अगर आपको समझ में नहीं आता है मुश्किल सब्जेक्ट कोई, तो प्लीज़ इस वीडियो को जाके चेकआउट कर लीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care and thanks for watching.